क्लास स्टार्ट करने से पहले एक ज़रूरी सूचना आपको बता दूं कि Dhurina एप्लीकेशन पर आज तीन घंटे की यहां पर FLASH SALE चलने वाली है। आज पाँच फरवरी को शाम को छः बजे से लेकर नौ बजे तक पाए Dhurina एप पर सभी कोर्स बिल्कुल न्यूनतम कीमतों पर Gk Subhash Charan और Dhurina राजस्थान के सभी विद्यार्थियों के लिए लेकर आने वाले हैं एक आकर्षक Offer. तो आज शाम को आप छः बजे से लेकर नौ बजे तक तैयार रहें। अभी डाउनलोड करें Dhurina application, link description box में दिया हुआ है। सभी साथी क्लास में लाइव जुड़ जाएं। राजस्थान जीके की अपनी क्लास होने वाली है, बहुत ही शानदार कांस्टेबल एग्जाम के लेवल की। 45% एग्जाम में आएंगे और 45% हूबहू हम पेपर लेकर आए हैं और आप कितने राइट कर पाते हैं, आपका कितना स्कोर होता है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। प्रश्न संख्या एक आपसे पूछी गई है कि राजस्थान के उमर फारूक मेवाती का संबंध किस क्षेत्र से था? चिकित्सा विज्ञान, पर्यावरण, संगीत या खेल। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पहले हम बात करें उमर फारूक की, तो इनका संबंध किस जिले से है? इनका संबंध है अलवर जिले से। हाँ, अलवर के निवासी है उमर फारूक। इनका निधन हो गया है नैनीताल में हार्ट अटैक आने से। इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भफंग वादक के रूप में अपनी पहचान बनाई। भफंग वादक, बिल्कुल। तो इनका संबंध किससे हुआ? संगीत से हुआ। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। जितने भी मेरे बब्बर शेर लाइव जुड़ चुके हैं, एक बार क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दें। सेकंड प्रश्न आपसे पूछा गया है, चंद्रभागा समुद्र तट भारत के किस राज्य में स्थित है? केरल, उड़ीसा, महाराष्ट्र या पुदुचेरी? हाँ, राइट आंसर हो जाएगा आपका दो नंबर उड़ीसा। उड़ीसा, ओडिशा, बिल्कुल भी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चंद्रभागा समुद्र तट कोणार्क के प्रसिद्ध सूर्य मंदिर उड़ीसा से तीन किलोमीटर दूर है। सूर्य मंदिर कहाँ पर है? कोणार्क में है, प्रसिद्ध, यहाँ से तीन किलोमीटर दूरी पर है। ठंडी हवा की सरसराहट और साफ पानी के साथ तट की मंत्रमुग्ध कर देने वाली प्राकृतिक सुंदरता जो आने वाले सैलानी है उनको अद्भुत पर्यटन की ओर यह आकर्षित करती है। एक प्रकार का पर्यटन स्थल है, लोग यहाँ पर घूमने के लिए जाते हैं। आप भी शादी के बाद जाना, जॉब लगने के बाद। बिल्कुल मेरे जितने भी भावी कांस्टेबल साथी है, खाकी वर्दी के दीवाने नौजवान साथी, सभी का स्वागत है। Good evening. प्रश्न संख्या तीन राजस्थान में। अगला प्रश्न क्या पूछा गया आपसे? बिल्कुल आंसर बताएं।
राजस्थान में स्कल्पचर पार्क निम्न में से किस पैलेस में स्थित है? किस पैलेस में है? Madhavendra palace, Jal Mahal palace, Umaid Bhawan palace या सरिस्का पैलेस? राइट आंसर आपका एक नंबर हो जाएगा माधवेंद्र पैलेस। राजस्थान की राजधानी जयपुर में नाहरगढ़ का किला है। कौन सा किला? नाहरगढ़ का किला। नाहरगढ़ का किला कहाँ पर है? जयपुर में है। नाहरगढ़ के किले के माधवेंद्र पैलेस में देश का पहला स्कल्पचर पार्क बनाया गया है। बिल्कुल यहाँ पर मूर्तियां वगैरह आपको देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान की रियासतों के एकीकरण के समय जोधपुर राज्य का महाराजा कौन था? बहुत ही शानदार प्रश्न पूछा गया है एग्जाम के लेवल का। जब एकीकरण हुआ रियासतों का, उस समय जोधपुर राज्य के महाराजा कौन थे? हनुवंत सिंह, उम्मेद सिंह, विजय सिंह या गज सिंह? राइट आंसर हो जाएगा हनुवंत सिंह। एक नंबर आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या पांच। निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा शासक राजवंश यादव राजवंश से संबंधित है? सिसोदिया, राठौड़, भाटी या कछुआ? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका भाटी राजवंश। बिल्कुल सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिसोदिया, सिसोदिया राजवंश कौन कहाँ का है? मेवाड़ का। राठौड़ों ने राज किया जोधपुर रियासत पर मारवाड़ में। कछुआओं ने राज किया आमेर जयपुर। अगला प्रश्न देखते हैं, अजमेर का संस्थापक कौन था? अजयराज, अर्णोराज, पृथ्वीराज प्रथम या अजयपाल? अजमेर शहर का संस्थापक कौन था? ये प्रश्न कई बार आ चुका है और विद्यार्थी ये चार नाम सेम देखकर यहाँ पर गलती करते हैं। पहला और चौथा बिल्कुल सेम दे रखा है, दोनों ही यहाँ पर राइट हो जाएंगे। सेम नहीं है, अलग अलग है। ये अजयराज है और ये अजयपाल है, सॉरी। तो राइट आंसर हो जाएगा अजय राज। वासुदेव चौहान ने पाँच सौ इक्यावन ईस्वी में सांबर में चौहान वंश की स्थापना की थी और अजयराज ने ग्यारह सौ तेरह में, कब? ग्यारह सौ तेरह ईस्वी में अजमेर शहर की स्थापना की तथा अजमेर के चौहानों को राजधानी, अजमेर को चौहानों की राजधानी बनाया। तो अजमेर का संस्थापक कौन हुआ? अजय राज। अजय पाल मत कर देना, अजय राज, राजपाल राज कर देना, बिल्कुल राइट हो जाएगा। उसके बाद अर्णोराज ने तुर्कों को पराजित कर आना सागर झील व पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण भी करवाया था। हाँ, जो आना सागर झील है अजमेर में, इसका निर्माण किसने करवाया? अर्णोराज ने। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्बार्क संप्रदाय की मुख्य पीठ कहाँ पर है? सलेमाबाद, किशनगढ़, खेड़ापा या सालासर? निम्बार्क संप्रदाय की मुख्य पीठ आपकी कहाँ है? राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा सलेमाबाद।
निम्बार्क संप्रदाय के अनुयायी राधा की पूजा श्री कृष्ण की पत्नी के रूप में करते हैं। इस संप्रदाय की प्रधान पीठ आपकी सलेमाबाद में है। हाँ, और इसकी यहाँ पर स्थापना किसने की थी इस पीठ की? परशुराम ने, बिल्कुल परशुराम देवाचार्य ने इसकी स्थापना की थी। अगला प्रश्न बहुत ही शानदार पूछा गया है, जेला, जमेला, पीपल पन्ना, अंगोटिया किस अंग के आभूषण है? यदि आपको आभूषण टॉपिक पूरे पढ़ने हैं, राजस्थान जीके की पूरी थ्योरी पढ़ना है, कंप्यूटर की, महिला बाल अपराध की, तो अपनी वेबसाइट है study exam academy education matter, Google पर आप सर्च कर सकते हैं, या लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे सबसे दिया गया है, कमेंट बॉक्स में दिया गया है, अपनी वेबसाइट पर आप जाकर पढ़ सकते हैं पूरी थ्योरी जीके के नोट्स वगैरह हमारे। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो नंबर हो जाएगा कान में। अरे जेला, जमेला, पीपल पन्ना, अंगोटिया ये सब कहाँ पहने जाते हैं? कान में पहने जाते हैं भाई। बहुत ही शानदार। अगला प्रश्न देखते हैं, कर्नल जेम्स टोड ने निम्न में से किस युद्ध को मेवाड़ के इतिहास का मैराथन कहा? मेवाड़ का मैराथन किस युद्ध को कहा? कुंभलगढ़ का युद्ध, हल्दी घाटी, गोगुंदा या दिवेर का युद्ध? राइट आंसर तुक्के के साथ आना चाहिए, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, दिवेर का युद्ध। बिल्कुल, दिवेर का युद्ध कब हुआ था? काफी महत्वपूर्ण है। दिवेर का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ बयासी में, हल्दी घाटी का हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर में। पंद्रह सौ बयासी में महाराणा प्रताप व अकबर की सेना के मध्य दिवेर का युद्ध हुआ, जिसे कर्नल जेम्स टोड ने मैराथन का युद्ध कहा। इस युद्ध में महाराणा प्रताप की विजय होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, नेक्स्ट आ चुका है कि किस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन को भारत में चर्चित बनाया? केसरी, प्रताप, यंग इंडिया या मराठा? राइट आंसर हो जाएगा प्रताप। विजय सिंह पथिक ने प्रताप समाचार पत्र जो कानपुर में प्रकाशित होता था, इसके माध्यम से बिजोलिया किसान आंदोलन को पूरे भारत में चर्चित किया। इसीलिए विजय सिंह पथिक को राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक भी माना जाता है। बिजोलिया किसान आंदोलन, बिजोलिया कहाँ पर है? भीलवाड़ा में है, ध्यान रखना। कहाँ पर है? भीलवाड़ा में। कब सबसे लंबा चला था ये किसान आंदोलन? किसानों ने आंदोलन किया, चौवालीस वर्ष तक ये आंदोलन चला। अठारह सौ संतानवे में ये आंदोलन शुरू हुआ और 1941 तक ये आंदोलन चला था, सबसे लंबी अवधि तक। ये प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों, ध्यान रखना। अगला प्रश्न है कि कत्था किस वृक्ष से निकाला जाता है? खेजड़ी, सागवान, खेर या सालर? कई बार एग्जाम में आ चुका है।
कत्था आपका खेर से निकाला जाता है। खेर के वृक्ष सर्वाधिक किस जिले में देखने को मिलते हैं? तो खेर के वृक्ष मिलते हैं उदयपुर जिले में। इस वृक्ष का उपयोग कत्था बनाने में किया जाता है। हाँ, सामान्यतः कथोड़ी जनजाति जो कहाँ पर है? उदयपुर में, चित्तौड़गढ़ में, यहाँ पर ये कत्था बनाने का कार्य करती है कथोड़ी जनजाति। अगला प्रश्न आ चुका है स्क्रीन पर आपके सामने। निम्नलिखित पशु उत्पादकों में से कौन सा एक राजस्थान का मुख्य पशु उत्पाद है? दूध, मीट, अंडा या चमड़ा? तो राइट आंसर हो जाएगा दूध। क्या है? दूध। अगला प्रश्न देखते हैं। राजस्थान के थार के मरुस्थल में द्रेसदती नदी की घाटी में किस प्रकार के बालू का स्तूप चिन्हित होते हैं? तो यहाँ पर होते हैं आपके रेखीय। कौन से? रेखीय बालू का स्तूप। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। हवा के द्वारा जब मिट्टी का जमाव या निक्षेपण हो जाता है तो बनने वाली जो आकृति होती है उसे बालू का स्तूप कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड का मुख्य कार्य क्या है? इसका मुख्य कार्य है सरकारी क्षेत्र में शक्ति परियोजना का विकास करना। राजस्थान राज्य विद्युत निगम लिमिटेड। और इसके साथ में सरकारी स्वामित्व के बिजली घरों में बिल्कुल दोनों आपके राइट हो जाएंगे, यानी डी आपका राइट हो जाएगा, ए और बी दोनों आपके क्या है? राइट आंसर है। राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड की स्थापना कब की गई? इसमें अभी वैकेंसी भी आई है, ध्यान रखना। दो पंद्रह सौ पदों पर अभी भर्ती आई हुई है। इसमें 2002 में इसकी स्थापना की गई थी। हाँ, इसका कार्य है बिजली देना, बिल्कुल। अगला प्रश्न देखते हैं। समन्वित जल ग्रहण प्रबंधन कार्यक्रम का नाम परिवर्तित करके कर दिया गया। मुख्यमंत्री कृषि सिंचाई योजना, प्रधानमंत्री सिंचाई योजना, राज्य सिंचाई योजना, राज्य कृषि सिंचाई योजना। जल ग्रहण प्रबंधन कार्यक्रम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना में फंवारा सिंचाई पद्धति के द्वारा जल प्रबंधन की व्यवस्था की गई है। इसमें केंद्र और राज्य सरकार का कितना योगदान है? साठ परसेंट तो आपकी केंद्र सरकार का है और चालीस परसेंट आपका राज्य सरकार का इसमें योगदान है। अगला प्रश्न है कि सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ? तो यह कार्यक्रम प्रारंभ हुआ उन्नीस सौ तिहत्तर और चौहत्तर में। दो नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है। मुख्यमंत्री के वेतन और भत्ते निम्न में से किसके द्वारा निर्धारित किए जाते हैं? मुख्यमंत्री को कितनी सैलरी मिलती है कमेंट करके बताओ। संभाग, संविधान की तीसरी अनुसूची, राज्य विधानसभा या राज्यपाल।
तो मंत्री परिषद का प्रधान होता है मुख्यमंत्री। संवैधानिक रूप से मुख्यमंत्री राज्य का वास्तविक कार्यपालक है। इसके वेतन और भत्ते विधानसभा निर्धारित करती है। कौन करती है? राज्य की विधानसभा। सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, नगर निगम की सभा की अध्यक्षता कौन करता है? सभापति, मेयर, जिला मजिस्ट्रेट या नगर आयुक्त? राइट आंसर क्या हो जाएगा? मेयर करता है। पाँच लाख से अधिक आबादी कितनी होती है? पाँच लाख से यदि अधिक आबादी या अधिक जनसंख्या वाले बड़े नगरों के नगर निगम की स्थापना का प्रावधान है। नगर निगम वही होते हैं जिनकी आबादी कम से कम पाँच लाख होनी चाहिए। राजस्थान में वर्तमान में कितने नगर निगम है? कितने हैं? बिल्कुल। और जो नगर निगम का अध्यक्ष होता है उसको मेयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मेयर बोलते हैं नगर निगम के अध्यक्ष को, या महापौर भी बोला जाता है इसे। अगला प्रश्न है कि राजस्थान में प्रशासनिक दृष्टि से निम्न में से सबसे छोटी इकाई कौन सी है? संसद, जिला पंचायत समिति या तहसील? तो सबसे छोटी इनमें से हो जाएगी तहसील। क्या हो जाएगी? तहसील। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और तहसील का जो प्रमुख अधिकारी होता है वो तहसीलदार होता है। नाम सुना होगा आपने। पूरी तहसील का जो अधिकारी तहसीलदार ही होता है। राजस्थान राज्य मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति के लिए गठित समिति का अध्यक्ष कौन होता है? नेता प्रतिपक्ष, विधानसभा का अध्यक्ष, राज्यपाल या मुख्यमंत्री? तो ये होता है आपका मुख्यमंत्री। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? एग्जाम में पूछा गया अभी ग्राम सेवक में। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन 18 जनवरी 1999 को किया गया और 2000 से ये कार्यशील लगातार कार्य कर रहा है। उन्नीस सौ निन्यानवे में इसका गठन हुआ और 2000 से ये लगातार कार्य कर रहा है। <clears throat> अगला प्रश्न देखते हैं, राज्यपाल पद पर नियुक्त करने के लिए उपयुक्त योग्यता क्या है? राज्यपाल बनने के लिए वह किसी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, वह तीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, वह राज्य विधानमंडल और संसद का सदस्य हो। तो इनमें से आपको नीचे कूट चुनकर बताने हैं कौन सा राइट है राज्यपाल पद के नियुक्त होने के लिए। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक नंबर और तीन नंबर आपका राइट हो जाएगा। राज्यपाल राज्य कार्यपालिका का प्रमुख होता है। अनुच्छेद एक सौ सत्तावन और एक सौ अट्ठावन में इसकी योग्यता और शर्तें दी गई है। पहली है कि वह भारत का नागरिक होना चाहिए और उसकी उम्र तीस वर्ष पूरी नहीं, बल्कि उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? पैंतीस वर्ष या इससे अधिक होनी चाहिए। कम से कम राष्ट्रपति बन, राज्यपाल बनने के लिए कम से कम आयु, राष्ट्रपति नहीं राज्यपाल बनने के लिए कम से कम आयु पैंतीस वर्ष तो होनी चाहिए। इसमें तीस वर्ष दे रखा है जो कि यहाँ पर अपना गलत है। हाँ, किसी विधानमंडल का सदस्य नहीं होना चाहिए और किसी लाभ के पद पर भी नहीं होना चाहिए। दो एक नंबर और तीन नंबर आपका राइट हो जाएगा। डी इज आपका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है कि राज्य महिला आयोग है संवैधानिक निकाय, राज्य महिला आयोग क्या है? आंसर बताएं देखे साथियों, किस किस का देखे करेक्ट आंसर आता है। बिल्कुल सांविधिक निकाय है, दो नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो भी साथी बता रहे हैं सभी का राइट है। राजस्थान राज्य महिला आयोग का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था, जयपुर में किया गया। और इसकी प्रथम जो अध्यक्ष थी राजस्थान राज्य महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष थी श्रीमती कांता खतूरिया और वर्तमान में अध्यक्ष है सुमन शर्मा। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान हाईकोर्ट में सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले प्रथम न्यायाधीश कौन थे? सबसे लंबे समय तक रहने वाले न्यायाधीश। राजस्थान हाईकोर्ट की स्थापना कब हुई थी? जोधपुर में उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। इसकी प्रधान पीठ आपकी जोधपुर में है और इसकी खंडपीठ आपकी जयपुर में है। इस प्रश्न का राइट आंसर एक नंबर हो जाएगा। बिल्कुल कमलकांत वर्मा कौन थे? कमलकांत वर्मा जिसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश बने और न्यायाधीश श्री कैलाश चंद वांचू मुख्य न्यायाधीश के पद पर सर्वाधिक लंबे समय तक रहे थे। प्रश्न में पूछा गया है सबसे लंबे सेवा समय तक कौन रहे थे, तो ये कैलाशनाथ रहे थे, ध्यान रखना। और सबसे प्रथम न्यायाधीश थे आपके कमलकांत वर्मा। राजस्थान उच्च न्यायालय में या राजस्थान उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कितनी संख्या होनी चाहिए? तो कुल इसमें पचास है। कितनी संख्या है? अधिकतम पचास। और इसमें जो न्यायाधीश के सेवानिवृत्त होने की आयु है बासठ वर्ष। कितनी वर्ष होती है? बासठ वर्ष की आयु होती है। राजस्थान के प्रथम लोकायुक्त कौन नियुक्त हुए? प्रथम लोकायुक्त राइट आंसर हो जाएगा श्री I D दुआ, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान प्रशासनिक सुधार समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ तिहत्तर को सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश श्री I D दुआ को प्रथम लोकायुक्त बनाया गया। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान राज्य की भारत में कुल पशुधन में कितने प्रतिशत भागीदारी है? बहुत ही बेस्ट प्रश्न है। यहाँ बात करें हम पशु गणना की, तो राजस्थान में प्रत्येक पाँच वर्ष के बाद में पशु गणना की जाती है पशुओं की, और पशु गणना राजस्व मंडल अजमेर के द्वारा की जाती है।
तो इसके अनुसार राजस्थान में कितने पशु है? राजस्थान में पाँच करोड़ से भी ज़्यादा पशु है। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्यारह पॉइंट दो सात प्रतिशत। एक नंबर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो साथी बता रहे हैं सभी का बिल्कुल। शाम को आठ बजे क्लास होती है, आप डेली लाइव जुड़ सकते हैं। बिल्कुल जीके तो ऑल एग्जाम के लिए काम आएगा आपका, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। निम्न में से कौन सा पाकिस्तान का एक जिला राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित नहीं है? खैरपुर, बहावलपुर, लायलपुर या मीरपुर? राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा एक हज़ार सत्तर किलोमीटर है, पाकिस्तान के साथ बॉर्डर लगता है अपना। हाँ, राजस्थान के इसके चार जिले हैं राजस्थान के, श्री गंगानगर, बीकानेर और जैसलमेर, बाड़मेर। और यदि हम बात करें पाकिस्तान की तो पाकिस्तान के नौ जिले लगते हैं राजस्थान से। कितने? नौ। हाँ, कौन कौन से हैं? बावल नगर, बहावलपुर, रहीम रहीम यार खान, घोटकी, सुकूर, खैरपुर, संधर, अमरकोट, थार पारकर। इसमें देखो, इसमें से कौन सा नहीं है? तो इनमें से आपका नहीं है खैरपुर। खैरपुर, अरे खैरपुर तो है अभी बताया मैंने, बहावलपुर भी है, तो कौन सा नहीं है देखे बताओ। मीरपुर भी है, लायलपुर नहीं है। बिल्कुल सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो विद्यार्थी सी बता रहे हैं सभी का राइट है। अगला प्रश्न देखें, राजस्थान के किस जिले में इंद्रप्रस्थ औद्योगिक क्षेत्र स्थित है? कोटा, झालावाड़, चित्तौड़गढ़ और बूंदी। राइट आंसर हो जाएगा कोटा। कोटा को राजस्थान की औद्योगिक नगरी कहा जाता है। यहाँ इंद्रप्रस्थ औद्योगिक क्षेत्र स्थित है। कोटा को राजस्थान का कानपुर कहा जाता है, शिक्षा का तीर्थ स्थल कहा जाता है, राजस्थान का नालंदा कहा जाता है। ये कोटा के उपनाम है जो आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान देश का एकमात्र उत्पादक है टंगस्टन का, सोना, चांदी, ग्रेनाइट, इनमें से कोई नहीं, जास्पर, शीशा, जस्ता और वोलेस्टन। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजस्थान देश में कुछ खनिजों का एकमात्र उत्पादक है, जैसे आपके सामने है वोलेस्टोनाइट, जास्पर, पन्ना, सीसा, जस्ता। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, जयपुर का परंपरागत शिल्प है ऊनी और खादी, थेवाकार्य, ब्लू पोट्री। तो राइट आंसर हो जाएगा ब्लू पोट्री। बिल्कुल सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये ब्लू पोट्री हस्तकला ईरान से लाहौर आई। ईरान से सबसे पहले इसको लाहौर लाया गया और लाहौर से इसे मान सिंह प्रथम जयपुर लेकर आए थे। इस कला का सर्वाधिक विकास राम सिंह के काल में हुआ था और कृपाल सिंह शेखावत इस कला के प्रसिद्ध शिल्पकार थे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन को किस वर्ष संशोधित किया गया? उन्नीस सौ नब्बे, बयासी, दो हज़ार या उन्नीस सौ चौरानवे। राइट आंसर डी हो जाएगा उन्नीस सौ चौरानवे में। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन को उन्नीस सौ चौरानवे में संशोधित किया गया। तेरहवां संविधान संशोधन। बिल्कुल। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान से गुजरने वाला सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो ये आपका राष्ट्रीय राजमार्ग है, कौन सा है बताओ देखें। दो नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा एन एच ग्यारह बी। किस किस का राइट है देखिए क्या आंसर बता रहे हैं। एन एच ग्यारह नहीं है, ध्यान रखना, N H seven one, N H seventy one इगोतर बी कौन सा है? एन एच इगेतर बी है। ये यहाँ से गुजरता है रेवाड़ी, भिवाड़ी, अलवर से होता हुआ आपका धारूहेड़ा तक जाता है। ये केवल आपका किस जिले में गुजरता है? अलवर जिले में। किस जिले से होकर इकहत्तर वन है, ध्यान रखना, इकहत्तर बी। ये आपका केवल अलवर जिले से गुजरता है। कितना किलोमीटर है? चार पॉइंट सात किलोमीटर। अगला प्रश्न है, चूलिया जलप्रपात किस नदी पर बनाया गया? चंबल, घग्गर या साबरमती? तो चूलिया जलप्रपात आपका चंबल नदी पर बनाया गया है, चित्तौड़गढ़ में, भैंसरोडगढ़ चित्तौड़गढ़ में है। राजस्थान का सबसे ऊंचा जलप्रपात है और इसकी ऊंचाई 18 मीटर है। अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान का कौन सा भौतिक प्रदेश खाद्यान्न का धान का कटोरा कहलाता है? खाद्यान्न का कटोरा किसे कहा जाता है? राजस्थान का पूर्वी मैदानी प्रदेश, डी आपका राइट हो जाएगा। यहाँ की मिट्टी काफी उपजाऊ है। अगला देखते हैं, घुड़ला नामक नृत्य शैली का संबंध राजस्थान के किस शहर से है? जोधपुर, भीलवाड़ा, उदयपुर या जयपुर? राइट आंसर हो जाएगा जोधपुर से। घुड़ला नृत्य जोधपुर का प्रसिद्ध है। इसका आयोजन महिलाओं के द्वारा यहाँ पर मटके के अंदर छिद्र करके उसके ऊपर दीप रखकर और चैत्र महीने में गणगौर के त्यौहार पर इसका आयोजन किया जाता है। घुड़ला नृत्य नृत्य आपका किया जाता है। किस समाचार पत्र का प्रकाशन विजय सिंह पथिक के द्वारा किया गया? तो विजय सिंह पथिक ने किया था राजस्थान केसरी। बिल्कुल सभी का राइट आंसर होगा मेरे बब्बर शेरू। अगला प्रश्न देखते हैं, दयालदास की ख्यात में राजस्थान के किस राज्य का इतिहास मिलता है? मारवाड़, मेवाड़, बीकानेर या कोटा? राइट आंसर हो जाएगा बीकानेर। दयालदास की ख्यात में बीकानेर का इतिहास लिखा गया है। इस ख्यात में राव बीका से लेकर सरदार सिंह तक पूरा आपको वर्णन मिल जाएगा। निम्न में से कौन सा स्थान पत्थरमार होली के लिए प्रसिद्ध है? भरतपुर, महावीर जी, बाड़मेर या ब्यावर? तो पत्थरमार होली आपकी प्रसिद्ध है बाड़मेर की। कहाँ की है? बाड़मेर की। सी आपका राइट आंसर माना जाएगा। और लठमार होली कहाँ की प्रसिद्ध है? लठमार होली करौली की। कहाँ की प्रसिद्ध है? लठमार होली करौली की। और कोड़ामार होली भिनाई कहाँ की प्रसिद्ध है? कोड़ामार होली भिनाई अजमेर की प्रसिद्ध है कोड़ामार। गोबर और कंडू की होली कहाँ की प्रसिद्ध है? कमेंट करके बताओ देखें। पंडित नेनूराम शर्मा निम्न में से किस रियासत के प्रजामंडल से संबंधित थे? अलवर, कोटा, जयपुर या झालावाड़?
तो इन्होंने कोटा प्रजामंडल की स्थापना की थी उन्नीस सौ उनचालीस में। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं, गिरी सुमेल का युद्ध लड़ा गया। गिरी सुमेल का युद्ध पंद्रह में लड़ा गया। हाँ, किस किस के बीच में? शेरशाह सूरी और मालदेव के बीच में लड़ा गया। और इसी युद्ध में शेरशाह सूरी ने कहा था कि मैं मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। और इस युद्ध में मालदेव युद्ध भूमि से पहले ही छोड़कर चले गए थे और जेता और कूपा ने, दो सेनापति थे जेता और कूपा, उन्होंने अपनी वीरता दिखाई और शहीद हुए बेचारे। अगला प्रश्न देखते हैं, अठारह में निम्न में से किस शहर में परोपकारिणी सभा की स्थापना हुई? अलवर, अजमेर, उदयपुर या भरतपुर? राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, उदयपुर में। स्वामी दयानंद सरस्वती ने उदयपुर में महाराणा सज्जन सिंह की अध्यक्षता में परोपकारिणी सभा की स्थापना की। स्वामी दयानंद सरस्वती अठारह में बंबई से, बंबई में आर्य समाज की उन्होंने स्थापना भी की थी। स्वामी दयानंद सरस्वती राजस्थान में तीन बार आए थे। सर्वप्रथम वो करौली के महाराजा मदनपाल के आग्रह पर करौली आए थे। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन से वंश की उत्पत्ति अग्निकुंड से नहीं हुई है? सिसोदिया, परमार, चालुक्य या चौहान? राइट आंसर हो जाएगा सिसोदिया। बाकी आपके प्रतिहार, परमार, चालुक्य, चौहान, चौहान, इन सब की उत्पत्ति आपकी मानी जाती है अग्निकुंड से। बनाई हुई बातें हैं। अगला है कि गागरोन का किला निम्न में से किस जिले में है? अजमेर, झालावाड़, कोटा और उदयपुर। तो गागरोन का किला है झालावाड़ जिले में। और ये आपका एक जल दुर्ग है। काली सिंध और आहू कौन सी दो नदियों के संगम पर बना हुआ है? आहू और काली सिंध नदियों के संगम पर बना हुआ है। डोड राजपूत शासकों द्वारा निर्मित होने के कारण इस दुर्ग को डोडगढ़, धुलरगढ़ भी इसे कहा जाता है। हाँ, अगला प्रश्न देखते हैं मेरे बब्बर शेरों, निम्न में से कौन सा कथन रूडा के बारे में सही नहीं है? ये प्रदेश के शहरी क्षेत्रों में गैर कृषि को बढ़ावा देता है। इसकी स्थापना नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे में हुई। इसने ब्लू पोट्री, कोटा, डोरिया, सांगानेर वे बगरू हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग जैसी शिल्प कलाओं के लिए बौद्धिक संपदा अधिकारियों के अंतर्गत भौगोलिक संकेतक पंजीकरण प्राप्त कर लिया है। ये तीन उप क्षेत्रों चमड़ा, ऊन और लघु खनिज के अंतर्गत अपनी गतिविधियां संचालित कर रहे हैं। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? कौन सा सही नहीं है? तो एक नंबर हो जाएगा। जो भी एक नंबर बता रहे हैं सभी का राइट है, आप देख लेना बाद में। राजस्थान के किस प्रदेश का अजरक प्रिंट प्रसिद्ध है? भीलवाड़ा, उदयपुर, सांगानेर या बाड़मेर? तो अजरक प्रिंट आपका बाड़मेर का प्रसिद्ध है। डी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
राजस्थान के वृहद उद्योगों की संवृद्धि में सबसे महत्वपूर्ण बाधा क्या है? तो सबसे महत्वपूर्ण बाधा है विद्युत आपूर्ति की यहाँ पर कमी है, बिजली की क्या है, कमी है। तो राजस्थान जीके के 45 परसेंट कवर हो चुके हैं। कल की क्लास में हम कंप्यूटर और महिला बाल अपराध कवर करेंगे। 45 में से कितने प्रश्न आपके राइट हुए हैं नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद साथियों, गुड नाइट, आराम से सो जाएं निश्चित होकर। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।